सर्दी का मौसम है और सबसे पहला जो मेरा सवाल है वो एक ऐसा जनरल सवाल है जो हर किसी के मन में होता है। सर्दी का मौसम होता है, धुंध बहुत होती है, फॉग बहुत होता है और उसके कारण कई बार ऐसा होता है कि जो ट्रेन होती हैं वो लेट हो जाती हैं या कैंसिल हो जाती हैं। तो उसके लिए अगर बात की जाए टेक्निकल टर्म्स में तो रेलवे क्या तैयारियाँ कर रहा है?
जी हाँ, सही कहा आपने। जैसे उत्तर भारत के क्षेत्रों में खास करके फॉग के कारण से गाड़ियों का हमारा जो संचालन है वो बहुत ही विलंबित होता है और इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम एक वो भी करते हैं, स्ट्रैटेजी रख लेते हैं कि कुछ गाड़ियाँ जो कि नियमित रूप से लेट आती हैं उनका हमने कुछ रद्दीकरण भी किया। इनफैक्ट इस साल हमने ऐसे कुछ गाड़ियों का रद्दीकरण और आंशिक रद्दीकरण भी किया है और पिछले वर्षों से काफी कम भी किया है, लेकिन उसको वो ध्यान रखते हुए कि यात्रियों को बहुत असुविधा ना हो। इसके अलावा अगर मैं टेक्नोलॉजी की बात करूँ तो एक अच्छी चीज की गई है पूरे भारतीय रेल में, वो है फॉग सेफ्टी डिवाइस की। ये डिवाइस होती है जो कि हम लोको पायलट, जो हमारे ट्रेन के ड्राइवर होते हैं, इंजन ड्राइवर, उनको हम देते हैं और उसकी मदद से ये डिवाइस में जो सिग्नल्स होते हैं, जैसे हमारे जो रेलवे ट्रैक पे अलग अलग जो सिग्नल्स होते हैं उनकी लोकेशन जो है जीपीएस के माध्यम से फीड रहती है। तो लोको पायलट जब ट्रैक पे चलते हैं गाड़ी लेकर के, पैसेंजर ट्रेन वो जब चलते हैं तो उनको पता रहता है कि हाँ इतने किलोमीटर मेरा ये सिग्नल आने वाला है। सिग्नल की स्थिति नहीं पता चलती है, लेकिन कौन सा सिग्नल आने वाला है, उसकी लोकेशन कितनी दूर है, ये पता चल जाता है। उसके अनुसार से वो अपनी गाड़ी को नियंत्रित कर देता है। और पहले जैसे हमारे इंस्ट्रक्शन है कि फॉग में पचास के से अधिकतम आप नहीं चला सकते हैं विवेक का यूज करते हुए, अब उसको हमने पचहत्तर के भी कर दिया। क्योंकि देखिए ये हमारी समय पालनता जो हमारी एक रिक्वायरमेंट तो है ही है, लेकिन उससे भी बड़ी हमारी जिम्मेदारी है संरक्षा की, सेफ्टी की, पैसेंजर सेफ्टी की जो बात हम करते हैं। तो उसको ध्यान में रखते हुए हम जो लोको पायलट है उनको हम हमेशा यही हिदायत देते हैं कि आप सेफ्टी का ध्यान रखते हुए गाड़ी चलाएँ और अधिकतम स्पीड पे तभी जाए जबकि आपकी विजिबिलिटी बहुत ही क्लियर हो, क्योंकि फॉग के दौरान ऐसा रहता है कि आपको कुछ भी नहीं दिखाई देता, पूरे ट्रैक पे ना कोई सिग्नल की स्थिति दिखाई देती है या ट्रैक पे कोई अवरोध है वो भी नहीं दिखाई पड़ता है। तो सुरक्षा का ध्यान रखते हुए पूरा प्रयास करते हैं कि हमारा जो है परिचालन भी ना ज़्यादा अफेक्टेड हो। हमारी इसकी मॉनिटरिंग भी चलती रहती है लगातार, कंट्रोल के माध्यम से हम इसकी लगातार मॉनिटरिंग करते रहते हैं कि जो ट्रेन अगर लेट आ रही है और उनको हम कहीं टाइम मेकअप करके आगे बढ़ा सकते हैं तो वो भी हम कार्य करते हैं। हालांकि इसमें भी एक बहुत बड़ा टेक्नोलॉजिकल रोल भी हम प्ले करते हैं।
हम्म।